हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि kotak neo app से अपना डीमैट अकाउंट ओपन कैसे करते हैं। तो आपको सिंपल प्ले स्टोर में जाना है या तो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चले जाना है, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। लिंक क्लिक करके आप लोग अकाउंट ओपन कर सकते हैं, या तो आप लोग सिंपल ये प्ले स्टोर पे kotak neo सर्च करेंगे और ये जो पहले नंबर का कंपनी आएगा बस उसी को आपको क्लिक करना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है एंड यहीं से आपको क्या कर लेना है, ओपन कर लेना है, ठीक है। तो चलिए हम फटाक से इंस्टॉल, अच्छा हमने इंस्टॉल करके रखा हुआ है इसको, है ना, तो ये हमने इंस्टॉल कर लिया है। एंड मैं आप अब आप लोगों को दिखाता हूँ कि kotak neo app का लोगो किस टाइप से दिखाई देता है, ठीक है। तो हम हल्का सा स्लाइड करेंगे और ये आप देख पा रहे हैं, है ना, एक kotak neo का लोगो है और ये इसी टाइप का दिखाई देता है, ठीक है। तो बस हम इसी को सिंपल क्लिक करेंगे और सीधा हम kotak neo वाले इंटरफेस पे चले जाएंगे। तो चलिए अब यहीं से हम अपना प्रोसेस स्टार्ट करते हैं डीमैट अकाउंट ओपन करने। तो गाइस जैसे ही आप अपने ऐप को ओपन करेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको तीसरे नंबर वाले ऑप्शंस को क्लिक कर लेना है, ओपन एंड अकाउंट के ऑप्शंस को क्लिक कर लेना है। उसके बाद ऊपर पे आपको अपना एक नंबर, मोबाइल नंबर ऐड कर देना है जो आधार कार्ड से लिंक हो। उसके बाद ये सेलेक्ट प्लान है, एक है ट्रेड फ्री यूथ प्लान, इसमें आप तीस साल के अंदर वाले हैं तो ये प्लान यूज़ कर सकते हैं। एक है आपका ट्रेड फ्री प्लान, ठीक है, इस पर आपको वन टाइम नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करना है और इसमें आपको नॉर्मल ब्रोकरेज प्लान देना है। एंड आपका ट्रेड फ्री प्लान यूथ है, इसमें आपको टू नाइन्टी नाइन पे करना है एंड तीस साल तक फ्री ब्रोकरेज रहेगा, ठीक है। तो हम ये three trade free plan youth वाला के ऑप्शंस को क्लिक किए एंड कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए। कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे, उसके बाद कुछ सेकंड के बाद हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा और हमने अपना मोबाइल नंबर ऐड किया था उसी पे हमारा ओटीपी आने वाला है, तो वो ओटीपी जो है हम यहाँ ऐड कर देंगे। तो चलिए फटाफट हम यहाँ ओटीपी ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो गाइस ये हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ गया, उसको हम फटाफट ऐड कर देते हैं, कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं, ठीक है। इस टाइप से आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद आपको ये K Y C with DigiLocker act, act now इसको क्लिक करना है, है ना। इसको क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ आपको अपना पैन कार्ड एंड आपका डेट ऑफ बर्थ ऐड कर देना है। तो चलिए हम फटाक से अपना PAN card, PAN card number add कर देते हैं। आप लोगों को भी ऐसे ही अपना पैन कार्ड नंबर ऐड करना है, तो चलिए फटाफट आप लोग ऐड करिए, मैं भी ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद नीचे पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ ऐड कर देना है, तो चलिए हम अपना डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ ऐड कर देते हैं। डेट ऑफ बर्थ ऐड करने के बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शंस को हमने क्लिक कर दिया एंड मैं आपको बता दूं थोड़ा सा मेरा सर्वर का प्रॉब्लम है, इशू है, है ना। हाँ, मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। ऊपर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ आपको मदर नेम ऐड कर देना है। तो चलिए हम अपने मदर का नाम यहाँ ऐड कर देते हैं।
मदर नेम ऐड करने के बाद आपको नीचे पे कंटिन्यू का ऑप्शंस दिखाई देगा, है ना, वो कंटिन्यू के ऑप्शंस को आपको क्लिक कर देना है। तो ये मदर नेम हम थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया था, ये हमने अपना मदर नेम ऐड कर दिया, है ना। अब नीचे पे हमको ना कंटिन्यू का ऑप्शंस दिखाई देगा। आ, एक मिनट स्पेस दे देते हैं एंड ठीक है, ऊपर सारा कुछ सही है, ठीक है, फादर नेम भी सही है। ओके, अब आया कंटिन्यू का ऑप्शंस, ठीक है। तो अब कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए एंड अगर आपको नॉमिनी ऐड करना है तो ठीक है, नहीं करना तो नहीं कर सकते। ओके, मैंने नॉमिनी ऐड नहीं किया। उसके बाद आपको सिंपल कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू विथ गूगल के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। उसके बाद आप ईमेल आईडी आपको यहाँ ऐड कर देना है। चलिए तो हम अपना ईमेल आईडी यहाँ ऐड कर देते हैं। ईमेल आईडी ऐड करने के बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये हमने अपना ईमेल आईडी ऐड कर दिया एंड हमको सिंपल कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो चलिए हम कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए। उसके बाद कुछ सेकंड के बाद हमारे ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, उसी ओटीपी को यहाँ फिल कर देना है। तो मेरे ईमेल आईडी पे मैं अभी चेक करता हूँ ओटीपी आया है कि नहीं आया है, और ये 25 सेकंड के अंदर आपको यहाँ ऐड करना होता है, ठीक है। तो चलिए हम अपने ईमेल आईडी पे चलते हैं और वो जो ओटीपी मिला है उसको यहाँ हम ऐड कर देते हैं। तो चलिए हम अपने ईमेल आईडी पे मिलते हैं। तो जो हमारे ईमेल आईडी पे जो ओटीपी आया है उसको हम फिल कर देते हैं एंड कंटिन्यू के ऑप्शंस को हम क्लिक कर देते हैं। तो ये हमने कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। उसके बाद कुछ स्टेप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ मेरा जो अमाउंट है, ईयरली इनकम है, वो एक लाख के अंदर है, तो मैंने एक लाख के अंदर वाले ऑप्शंस को क्लिक किया एंड कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ आपको बैंक ऐड कर देना है, है ना। तो मेरा बैंक ऑफ इंडिया है, तो ये मैंने बैंक ऑफ इंडिया सर्च कर दिया और ये सिंपल बैंक ऑफ इंडिया को क्लिक कर दिया एंड ये कंटिन्यू के ऑप्शंस को मैं क्लिक कर दूंगा। कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद ये मुझे अपना अकाउंट नंबर यहाँ ऐड कर देना है एंड कंफर्म अकाउंट नंबर मुझे ऐड कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम अपना बैंक अकाउंट नंबर यहाँ ऐड कर देते हैं और वही अकाउंट नंबर को नीचे पे कंफर्म कर देंगे। ओके, तो चलिए फटाफट बैंक अकाउंट नंबर ऐड करते हैं। आप लोगों को भी यही प्रोसेस अप्लाई करना है, तो आप लोग भी अपना बैंक अकाउंट नंबर यहाँ ऐड करिए। बैंक अकाउंट नंबर ऐड करने के बाद यहाँ आपको सिंपल प्रोसेसिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। प्रोसेसिंग का ऑप्शंस दिखाई देने के बाद यहाँ आपको अपना कैप्चर सेल्फी है ना, आपका सेल्फी यहाँ क्लिक कर देना है एंड आपको अपना सिग्नेचर ऐड कर देना है। तो चलिए फटाफट हम ये दोनों प्रोसेस अप्लाई कर लेते हैं।
तो हमने अपना सेल्फी ऐड कर दिया एंड हमने अपना सिग्नेचर भी ऐड कर दिया। अब अगर आप लोग अपना F N O feature and options भी एक्टिवेट कराना चाहते हैं तो यहाँ आपको अपना सेगमेंट या छः महीने का बैंक स्टेटमेंट ऐड कर देना है, ठीक है। तो मैं एक्टिवेट कराना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ अपने छः महीने का बैंक स्टेटमेंट ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये मैं सिंपल फाइल के ऑप्शंस पे आ गया एंड मैं यहाँ अपना छः महीने का बैंक स्टेटमेंट ऐड कर देता हूँ। तो ये हमने अपना बैंक स्टेटमेंट ऐड कर दिया एंड आपको सिंपल सबमिट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, ठीक है, या कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो ये हमने अपना कंटिन्यू के ऑप्शंस को भी क्लिक कर दिया। उसके बाद हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा कुछ सेकंड के बाद। हाँ, तो यहाँ आपको ना 99 पे करना होगा तभी आपका अकाउंट ओपन होगा, ठीक है। तो हम चलिए फटाफट अपना 99 रुपीज़ ऐड कर देते हैं। हम कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे एंड हम यूपीआई के थ्रू यहाँ पेमेंट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यूपीआई के थ्रू 99 रुपीज़ पे कर देते हैं। तो मैं सेकंड में यहाँ पे कर देता हूँ गाइस, ठीक है। तो गाइस यहाँ मैंने अपना 99 रुपीज़ पेमेंट कर दिया। अब मैं सिंपल कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर दूंगा। आप लोगों को भी पेमेंट करना है, ठीक है। उसके बाद तो इस टाइप से आपको इंटरफेस दिखाई देगा और इधर आपको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि आपको जो जो एक्टिवेट कराना था वो एक्टिवेट करा चुके हैं। अब कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको simple proceed to Aadhaar e sign के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो हमने ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। अब हमको यहाँ अपना आधार नंबर ऐड करना है, ठीक है। तो चलिए हम अपना आधार नंबर ऐड कर देते हैं और उसी पे ओटीपी भी आएगा। उसके पहले ये हाँ टॉप पे आपको क्लिक कर देना है, ब्लू साइन कर देना है एंड यहाँ आपको आधार नंबर ऐड कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ अपना आधार नंबर ऐड करते हैं। ये हम अपना आधार नंबर ऐड कर दिए एंड सेंड ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम सेंड ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे ये हमारा ओटीपी आ जाएगा, ठीक है। उसी ओटीपी को यहाँ सबमिट कर देना है। तो चलिए हम ओटीपी को सबमिट कर देना है और आप लोगों को भी ऐसे ही प्रोसेस अप्लाई करना है, step by step process apply करना है, ठीक है। तो ओटीपी हम ऐड करते हैं, अभी तक आया नहीं है। ये हमारा ओटीपी आ गया। तो चलिए हम फटाफट ओटीपी ऐड कर देते हैं एंड सबमिट के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं, वेरीफाई ओटीपी। हम्म, थोड़ा सा टाइम लेगा। हाँ, ये हमारा ओटीपी सबमिट हो चुका है। अब हम थोड़ा सा नीचे स्लाइड करेंगे एंड कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा रुकते हैं क्योंकि जैसे कि हमने आपको बताया मेरा सर्वर का थोड़ा सा इशू है, लेकिन आप लोग को ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप करना है। आप लोग का पाँच मिनट में ये प्रोसेस अप्लाई हो जाएगा। मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है।
देखते हैं, एक से दो, एक दो मिनट और रुक जाते हैं। हाँ, ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। उसके बाद ये आपका डिजिटली ई साइन, यहाँ भी आपको अपना आधार कार्ड नंबर जो है ऐड कर देना है और जैसे ओटीपी आया था ना पिछले टाइम, वैसे फिर से आपका ओटीपी आएगा। तो यहाँ वापस से हम अपना आधार नंबर ऐड कर देते हैं। तो चलिए फटाफट हम आधार नंबर ऐड करते हैं और सेंड ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं। तो ये हम अपना आधार नंबर ऐड करना शुरू कर दिए। और ध्यान रखिएगा ऊपर मैंने एक ब्लू टिक लगाया हुआ है, उसको लगाना आप लोग को ज़रूरी है, तभी आप लोगों का प्रोसेस आगे अप्लाई होगा। ये हम सेंड ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए एंड यहाँ आपको जो ओटीपी आएगा ना उसको ऐड कर देना है। तो चलिए हम ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक करते हैं एंड यहाँ हम ओटीपी ऐड कर देते हैं। अभी आया नहीं है, ये हमारा ओटीपी आ गया। तो चलिए हम ओटीपी भी ऐड कर देते हैं एंड सिंपल आपको वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये हमने वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया और हमारा ये भी प्रोसेस कंप्लीट हो गया। एंड हम हल्का सा नीचे स्लाइड करके कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे, ठीक है। कंटिन्यू के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड रुकने के बाद आप लोगों को इस टाइप से प्रोसेसिंग का ऑप्शंस दिखाई देगा और ये आप देख पा रहे हैं आपका अकाउंट जो है पाँच मिनट के अंदर अब ओपन हो जाएगा। ओके, तो पाँच मिनट के अंदर आपके अकाउंट पे आईडी एंड पासवर्ड आ जाएगा। वो आईडी एंड आप पासवर्ड आपको रीसेट कर लेना है एंड आपको लॉगिन हो जाना है, ठीक है। तो पाँच मिनट तक हम वेट करते हैं गाइस, उसके बाद हम लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम अपने ऐप को ओपन करके देखते हैं। ओके, तो ये kotak neo app को ओपन करेंगे एंड यहाँ आपको आईडी एंड पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा। ओके, तो जो आपके आईडी पे आया रहेगा ना आईडी एंड पासवर्ड, उसी को यहाँ ऐड कर देना है। देखिए kotak ने इसको हाइड कर दिया आई थिंक, है ना। अपना आईडी एंड पासवर्ड जो ऑप्शन था उसको kotak ने हाइड कर दिया क्योंकि वो सिक्योरिटी पर्पज़ से है ना, उसको हाइड कर दिया। और ये देखो हमारा अकाउंट बिल्कुल ओपन हो चुका है और ये देखिए बिल्कुल एकदम न्यू अकाउंट है। देखिए टॉप पे लिखा हुआ है your account is almost ready, है ना, ये टॉप पे लिखा हुआ है, यानी कि हमारा अकाउंट ओपन हो चुका है। और इसी टाइप से आपको अपना अकाउंट ओपन करना है गाइस, बड़ा आसान है, जो मैंने आपको प्रोसेस बताया बस यही प्रोसेस आप लोगों को अप्लाई करना है। और अगर आप लोग को अकाउंट ओपन करना है kotak neo app से तो जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और यहाँ से अपना ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट करिएगा गाइस। ओके, तो चलिए guys, bye bye, take care, next video पे मिलता है जल्दी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।